Namaskar Dosto, आप सभी का स्वागत करता हूं एक और नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम महाशिवरात्रि के पावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं का पोस्टर बनाना सीखेंगे बहुत ही सिंपल तरीके से। तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए ताकि आप भी इस तरह से पोस्टर बना सकें अपने मोबाइल फ़ोन से। इस तरह का पोस्टर बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम पिक्सल लैब है। पिक्सल लैब एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ जो मैं बैकग्राउंड और पीएनजी मटेरियल यूज करूंगा सभी का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं और आप भी इस तरीके का पोस्टर क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए हम चलते हैं अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन में और एक अच्छा सा पोस्टर क्रिएट करते हैं। हम आ गए हैं अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन में। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ से न्यू टेक्स्ट को डिलीट करेंगे। यहाँ से हम डिलीट के आइकॉन पर क्लिक कर देंगे और ओके को प्रेस कर देंगे, डिलीट हो जाएगा। अब हमें सबसे पहले एक बैकग्राउंड को सेलेक्ट करेंगे। तो बैकग्राउंड को सेलेक्ट करने के लिए नीचे की साइड में चले आना है और वहाँ से आप उस पर टैप कर देना है। इस पर टैप करेंगे और जिस फोल्डर में आप बैकग्राउंड को रखें हैं वहाँ से सेलेक्ट करेंगे, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक कर देंगे। जहाँ कहीं आप फोल्डर को रखे हैं बैकग्राउंड का उस पर टाइप करेंगे। ये रहा फोल्डर बैकग्राउंड का, दोस्तों देख सकते हैं, इस पर हम टैप कर दिए हैं और हम बैकग्राउंड को सिंपली सेलेक्ट करेंगे और ओके के आइकॉन पर क्लिक कर देंगे। देख सकते हैं दोस्तों, हमने बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लिया। ओके के आगे हम आइकॉन पर क्लिक करेंगे, फिर सही के आइकॉन पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों हमने कुछ इस तरीके का बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लिया है ताकि आपको इस तरह से पोस्टर बनाने में दिक्कत ना हो। यहाँ पर हम टेक्स्ट पीएनजी डाल देंगे, फोटो डाल देंगे और इंट्रो बैनर को लगा देंगे और लोगो को लगा देंगे, पोस्टर बनके रेडी हो जाएगा। तो चलिए हम सबसे पहले टेक्स्ट पीएनजी को लगा देते हैं। तो प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे, जिस फोल्डर में आप टेक्स्ट पीएनजी को रखें हैं वहाँ से सेलेक्ट करेंगे। ये रहा फोल्डर, हम यहाँ से टेक्स्ट पीएनजी को सेलेक्ट कर लेते हैं और ओके के आइकॉन पर क्लिक करेंगे, फिर सही के आइकॉन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप सही के आइकॉन पर क्लिक करेंगे, मोटे वाले बिंदु पर टाइप करेंगे, इस तरीके से इसे बड़ा कर लेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने कुछ इस तरीके का टेक्स्ट पीएनजी सेलेक्ट कर लिया है। आप भी इसी तरीके से टेक्स्ट पीएनजी सेलेक्ट कर लीजिएगा। हमने कुछ इस तरीके का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं और आप भी इसे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे, जिस फोल्डर में आप फोटो पीएनजी को रखे हैं वहाँ से सेलेक्ट करेंगे। ये रहा फोटो पीएनजी का फोल्डर, हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं और ओके के आइकॉन पर क्लिक कर देंगे। फिर हमने फ़ोटो पीएनजी को सेलेक्ट कर लिया। अगर आपको इस तरह का फ़ोटो पीएनजी बनाना नहीं आता है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो का लिंक दिया है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं और फ़ोटो पीएनजी बनाना सीख सकते हैं। सही के आइकॉन पर क्लिक करेंगे, मोटे वाले बिंदु पर टाइप करेंगे, इस तरीके से इसे छोटा करेंगे और अपने हिसाब से नीचे के साइड में लगा देंगे।
देख सकते हैं दोस्तों, हमने इसे छोटा बड़ा करके अपने हिसाब से एडजस्ट कर लिया है। इसी तरीके से आप भी छोटा बड़ा करके इस फोटो को आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, इंट्रो बैनर को लगाएंगे। तो इंट्रो बैनर को लगाने के लिए आपको प्लस के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक कर देना है। जिस फोल्डर में आप अपना इंट्रो बैनर रखे हैं वहां से सिलेक्ट कर लेना है। ये रहा फोल्डर, हम यहाँ से इंट्रो बैनर को सेलेक्ट कर लेते हैं और ओके के आइकॉन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही सेलेक्ट करेंगे फिर सही के आइकॉन पर क्लिक करेंगे, मोटे वाले बिंदु पर टैप करेंगे, इस तरीके से इसे बड़ा करेंगे, बीच में टैप करेंगे और इसे नीचे की साइड में लगा देंगे। देख सकते हैं दोस्तों, हमने कुछ इस तरीके से एडजस्ट करके लगा दिया है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं हम यहाँ पर लोगों को लगाएंगे। लोगों को लगाने के लिए आपको सिंपली सा यहाँ पर प्लस के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक कर देना है। जिस फोल्डर में आप लोगों को रखे हैं वहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। ये रहा फोल्डर, हम यहाँ से लोगों को सेलेक्ट करेंगे और ओके के आइकॉन पर क्लिक कर देंगे। फिर दोस्तों हम सही के आइकॉन पर क्लिक करेंगे, लोगो सिलेक्ट हो जाएगा। मोटे वाले बिंदु पर टैप करेंगे, इस तरीके से इसे छोटा करेंगे और अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे। दोस्तों देख सकते हैं हमने कुछ इस तरीके से एडजस्ट कर लिया है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, लगभग लगभग पोस्टर बनके तैयार हो चुका है। अगर आप इसमें और कुछ ऐड करना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। दोस्तों जो मैं बैकग्राउंड और पीएनजी मटेरियल यूज़ किया हूं, सभी का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। बिना पासवर्ड के वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं और आप भी इस तरीके का पोस्टर क्रिएट कर सकते हैं। अब हम आपको बताएंगे इसे आप अपने गैलरी में सेव कैसे करेंगे। शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करेंगे और अल्ट्रा पर क्लिक करेंगे, सेव टू गैलरी पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सेव टू गैलरी पर क्लिक करेंगे, यह फोटो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा और आप भी Social Media पर शेयर कर पाएंगे। इसी तरीके से आप नए नए पोस्टर क्रिएट कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से।
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, इस घंटे पर क्लिक करें, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।